जय हिंद दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Apna Target Government Job में। चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिए, सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दबा लीजिए ताकि आपको हर न्यू नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। फिलहाल हम बात करेंगे पीजीटी के जो फॉर्म आए हरियाणा में, कैसे जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। उसमें सारे स्टेप जो है आपको स्टेप बाय स्टेप क्लियर आपको मिलेगा। आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो सबसे पहले क्या है, आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर लेना है और जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है खुल के आ जाएगा। तो आपको क्या है, यहाँ पर ओके गो इट कर लेना है एंड उसके बाद आपको किस पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको दिखाई देगा आपका जो है एप्लीकेंट नेम, तो आपको यहाँ पे क्या है अपना नाम जो है डाल देना है। उसके बाद आता है आपका नेशनलिटी, तो नेशनलिटी आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है। नेशनल सेलेक्ट करने के बाद पूछता है are you domicile in Haryana, तो आपके पास हरियाणा का डोमिसाइल अवेलेबल है तो यस करेंगे। वहाँ पे आपका पीपीआई आईडी मांगेगा, अगर नहीं है तो आप नो कर देंगे। उसके बाद आपको अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे दिखाई देगा आधार नंबर, तो यहाँ पे क्या है आपको अपना जो है आधार नंबर डालना है। आधार नंबर आपको ट्वेल्व डिजिट का जो है डालना है, तो आप बिल्कुल भी इसमें गलती ना करें। उसके बाद आगे आपको दिखाई देगा have you work, are you presently work on either contract, work charge, daily basis. तो आपका जो अगर हरियाणा गवर्नमेंट के थ्रू आप जो है इनमें कोई भी कार्य करते हैं तो आप यस कर सकते हैं, अन्यथा नो कर देंगे। मैं साफ साफ ये क्लियर आपको बता दूं, यहाँ पर आपको हरियाणा, अगर हरियाणा सरकार के थ्रू आप काम कर रहे हैं तो ही यस करेंगे, अन्यथा आपको नो करना पड़ेगा। उसके बाद पूछता है आप पीडब्ल्यूडी, आप मतलब विकलांग सर्टिफिकेट है आपके पास अवेलेबल है तो यस करेंगे, उसके बाद अन्यथा नो कर देंगे। ये पूछता है एक्स सर्विस मैन, अगर आप हरियाणा डिटेल आपको एक्स सर्विस मैन है तो नॉट है तो यस करेंगे। आपको यहाँ पर दिया हुआ है देखिए डिसेबल या ईएसएम ऑफ हरियाणा, अगर आप हरियाणा में है तो हरियाणा में यस कर सकते हैं, ठीक है। आप अगर अदर ईएसएम ऑफ हरियाणा, तो आप अदर में हो तो आपको जो हाँ यहाँ पे ये इस पे कर देना है, अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो, ठीक है। तो आपका नीचे दिया हुआ है child disable ESM eligible benefit reservation do not to be employed in civil service, तो आपका जो है आप अगर हरियाणा में हो तो आप यस करेंगे इसमें, ठीक है। अगर आप हरियाणा में नहीं हो तो आप अदर ईएसएम पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप एक्स सर्विस मैन हो और आपने जो है हरियाणा में नहीं किया है तो आप अदर ईएसएम कर पाएंगे। एंड उसके बाद आपको इसको नीचे कर लेना है। इसमें बता दें ex serviceman of Haryana secure employed regular basis department for, तो अगर इसमें सिर्फ एक ही ऑप्शन है, आप अगर अदर्स हैं तो आप इसमें कर देंगे, बाकी सारी चीजें जो है हरियाणा की दी हुई है। आप एक्स सर्विसमैन नहीं है तो नॉट एप्लीकेबल कर देंगे। उसके बाद आपको डालना है अपना डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। तो आपको जो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो है डाल देना है। एंड उसके बाद आपको दिया हुआ है नीचे ईमेल आईडी, तो आपको क्या है यहाँ पर अपना ईमेल आईडी जो है डाल देना है। ईमेल आईडी खुद का ही डालें ताकि आगे आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो अपना ईमेल आईडी डालने के बाद आपको नीचे ऑप्शन दिखाई देगा आपका मोबाइल नंबर, तो आपका मोबाइल नंबर जो है डाल देना है। तो आप मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको क्या है कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है।
एंड कंटिन्यू करने के बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। और जैसे आपने कंटिन्यू किया है तो आपका फॉर्म जो है आपके आगे बढ़ के आ जाएगा। तो आपका मेल और मोबाइल दोनों पर जो है ओटीपी आया हुआ, तो आपको क्या है ओटीपी चेक कर लेना है। एंड ओटीपी चेक करने के बाद आपको ओटीपी डालना है। अगर आपका ओटीपी नहीं आता है तो आपको क्या है थोड़ी देर वेट भी करना पड़ सकता है, तो आपको वेट करना पड़ सकता है, तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें और ओटीपी यहाँ पे थोड़ी देर में आपका आ जाएगा। तो आपका मेल पर ओटीपी और मोबाइल दोनों पे ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू कर देंगे। तो जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो आपका ओटीपी जो है वेरीफाई हो जाएगा। तो आपका थोड़ी देर आपको बिल्कुल वेट कर लेना है, बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो आपका कंटिन्यू करने के बाद थोड़ी देर में आपका आगे बढ़ जाएगा। तो आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, आप देख सकते हैं, ठीक है। Candidate is already registered same email ID, तो यहाँ पे ईमेल आईडी ऑलरेडी लगा हुआ है, तो आपको क्या है अपना ईमेल जो है चेंज कर लेना है, ठीक है। तो उसके बाद क्या है आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। और जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म जो है थोड़ी देर में आगे बढ़ जाएगा। तो आप सेव एंड कंटिन्यू आपका क्या है रीलोड पेज कभी कभी घूमता है, तो उसके बाद आपको डालना है मदर्स नेम, तो आपको मदर्स नेम डालना है। उसके बाद आपको फादर्स नेम डालना है। एंड उसके बाद पूछता है have you ever divide by UPSC, तो आपने जो है यूपीएससी गवर्नमेंट एम्प्लॉय में जो है डिवाइड किया है, तो आपको नीचे कर लेना है। पूछता है आर यू चाइल्ड, आप अगर फ्रीडम फाइटर आप उनके नाती हैं, ठीक है, आप नातनी हैं तो आप यह यस कर सकते हैं। उसका आपके पास क्रिमिनल कोर्ट है, कोर्स केस है तो यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। ये चीज़ें नॉर्मली आपको नो ही करना है, क्योंकि आप यस करेंगे तो आप फॉर्म जो है फिल नहीं कर पाएंगे। उसके बाद पूछता है are you government employee of Haryana, अगर आप हरियाणा में गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यस कर सकते हैं, अन्यथा आपको नो ही करना है। सिर्फ आपको हरियाणा में गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो ही यस करना है। उसके बाद आपको डालना है अपना गांव, उसके बाद आपको डालना है अपना पोस्ट, और उसके बाद आपको डालना है अपना राज्य, उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, उसके बाद आपको अपना पिन कोड, जो भी अपना फिर से उसका गांव कंफर्म कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको तहसील, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको क्रम वाइज डालना है। उसके बाद आपको डालना है अपना कैप्चा कोड एंड इसका ये करस्पॉन्डिंग एड्रेस है जहाँ पे आप फिलहाल रहते हैं, परमानेंट एड्रेस आपका नीचे दिया हुआ है, तो परमानेंट एड्रेस आप सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप सेम है तो सेम पे क्लिक कर देंगे, अलग अलग है तो आप अलग अलग भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको डालना है अपना अकाउंट नंबर, तो आपको अकाउंट नंबर जो है डाल देना है। तो अकाउंट नंबर डालने के बाद आपको नेम ऑफ द बैंक, तो बैंक का नाम डालना है, आप किस बैंक में जो है खाता है। उसके बाद आपको डालना है अपना आईएफएससी कोड, ठीक है। तो आईएफएससी कोड डालने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। एंड सेव एंड कंटिन्यू पे करने के बाद आपको आता है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपने यू टेंथ पास किस बोर्ड से किया था, ठीक है, किस सब्जेक्ट से किया था, तो आपको जो है सब्जेक्ट यहाँ पे ऑल सब्जेक्ट जो है डाल देने हैं। उसके बाद आपका डिवीजन क्या है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो वो आपको डाल देना है। एंड उसके बाद वही आपका ट्वेल्थ का है, आपको बोर्ड डाल देना है, साइंस सब्जेक्ट डाल देना है, कौन सा डिवीजन है वो आपको डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आपको इसको नीचे कर लेना है। नीचे आपको डालना है ग्रेजुएशन का डिटेल, बीई बी टेक जो भी अगर अदर है, बी ए बी एस सी तो आप अदर कर सकते हैं। यहाँ पे अपना ग्रेजुएशन का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद आपका पीजी है तो पीजी डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको अगर आपने कोई और भी कोर्स किया तो यहाँ पे आप हायर क्वालिफिकेशन में डाल सकते हैं। एंड उसके बाद क्या है, आपको पीछे कर लेना है। पीछे आपको दिखाई देगा परसेंटेज, तो आपका परसेंटेज जो आपको डालना है, ठीक है। उसके बाद आपको जो है अपलोड करना है मार्कशीट और डिग्री एंड सर्टिफिकेट। अगर आपके डिग्री और सर्टिफिकेट नहीं आया तो आप मार्कशीट ही अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास वो भी नहीं है तो आपके पास नेट वाली का उपयोग वो भी आप अपलोड कर सकते हैं, आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। तो आपको वन एम बी से कम सारे डॉक्यूमेंट जो है अपलोड कर लेने हैं आपको, marksheet and certificate degree, ठीक है। अगर डिग्री नहीं है तो आप जो है मार्कशीट ही अपलोड कर सकते हैं, दोनों में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला। एंड सारी चीज़ अपलोड करने के बाद आपको तीनों पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो आप तीनों पे जैसे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। एंड जैसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद क्या है, आपको फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड कर देना है। तो फोटो आपका आपका वन एम बी से नीचे होना चाहिए, ठीक है। आप जो पिक्सल बना रहे थे पिक्सल आपको बनाना पड़ेगा, आपको पिक्सल सौ बाई सौ का बना सकते हैं या डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का। उसके बाद आपका सिग्नेचर का भी वही आपका पचास बाई पचास का पिक्सल है एंड जो है डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ का पिक्सल है। एंड अपलोड करने के बाद दोनों अपलोड हो जाएंगे एंड प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक कर लेना है। आपका फॉर्म जो है चेक करने के लिए आ चुका है, आप अपना फॉर्म जो है पूरा चेक कर लेंगे। सारा फॉर्म चेक करने के बाद अगर आपका कोई अभी भी गलती है तो एडिट ऑप्शन में क्लिक कर देंगे। आपका बिल्कुल सही है तो प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पेमेंट में क्लिक करने के बाद आपका पेमेंट जो है जमा हो जाएगा। तो आपका क्या है, माई एप्लीकेशन, आप प्रिंट एप्लीकेशन और फॉर्म जो है कर सकते हैं। तो आपका फॉर्म जो है बिल्कुल फाइनल होकर आ जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। और भी कोई अगर आपको अपडेट चाहिए तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको सारी डिटेल जो है मिल जाएगी। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा। Thank you for watching Apna Target Gov Job.